तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास 12 के उर्दू का चैप्टर नंबर 16 कंप्लीट करने वाले हैं, जिसका नाम है Mutashayer. और Mutashayer ये जो नज़्म है ना, ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है, यानी कि वैसी कविता जिसमें हंसी मजाक हो और किसी चीज़ पर कमेंट किया गया हो, उसे कहते हैं हम लोग ज़रीफ़ाना नज़्म, यानी कि कविता। तो कुछ इसी तरीके का ये एक ज़रीफ़ाना नज़्म है जिस पर और किस पर कमेंट किया गया है, यानी कि किसका मजाक उड़ाया गया है, तो Mutashayer. Mutashayer किसे कहते हैं? तो Mutashayer बनावटी शायर को कहा जाता है, यानी कि नकली शायर, जो खुद शेर नहीं लिखता हो बल्कि किसी दूसरे का, मतलब दूसरे जो असली शायर है उनका शेर लेकर पढ़ देता हो सजी हुई महफिल में, ठीक है। तो उस तरह के नकली शायर को, यानी कि बनावटी शायर को ही क्या कहा जाता है, Mutashayer कहा जाता है। तो इस नज़्म में किसका मजाक उड़ाया गया है? तो Mutashayer यानी कि बनावटी शायर का मजाक उड़ाया गया है, उस पर कमेंट किया गया है, मतलब कि बहुत ही अच्छे तरीके से मीठा मीठा मजाक, मतलब मीठा मीठा भिंगा दिया गया है। और मतलब जो भी मैं आप लोगों को बताऊंगी किताब के हिसाब से ही बताऊंगी, जिस तरह से किताब में लिखा है वही पढ़कर उसी का अर्थ बताऊंगी। आप लोग देखिएगा, इतना मज़ेदार ये नज़्म लिखा गया है ना। लिखने वाले कौन है? शायर का नाम है zafar_kamali, यानी कि Mutashayer nazm के जो शायर हैं, यानी कि मुसन्निफ़ आप यूँ कह सकते हैं, लेखक कौन है, तो zafar_kamali, याद रखिएगा। और यहाँ पर खुशी की बात यह है कि zafar_kamali के बारे में आप लोगों को कुछ भी नहीं पढ़ना है, यानी कि जो जानकारी दी रहती है, डिटेल्स दिया गया रहता है लेखक के बारे में, वो आप लोगों के बुक में नहीं दिया गया है। बस इतना याद रखना है आप लोगों को कि Mutashayer nazm के जो शायर हैं वो zafar_kamali है। अब इनकी पैदाइश कहाँ हुई, इनकी मृत्यु कहाँ हुई, यानी कि इनकी मौत कहाँ हुई, ठीक है, कब हुई, इनकी कितनी किताबें हैं वगैरह वगैरह, ये सब आप लोगों को नहीं जानना है। देख सकते हैं बोर्ड खाली है, ठीक है। तो इसका तो PDF तो अपलोड नहीं होगा, और इसमें अब PDF देने वाली क्या बात है, मतलब कि जो नज़्म है Mutashayer nazm, इसको पढ़कर मैं तशरीह कर दे रही हूँ, उसके बाद से चैप्टर कंप्लीट, बस बात ख़त्म। ज़्यादा लंबा भी वीडियो नहीं होगा, शॉर्ट कट होगा, वो डिपेंड करेगा कि नज़्म कितना लंबा है। नज़्म जितना ही लंबा होगा वीडियो भी उतनी ही लंबी होगी, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को आप लोगों को कंप्लीट स्टार्टिंग से लेकर अंत तक बिना स्किप किए देखना है और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझना है, सुनना है और उसके बाद से इस नज़्म का मज़ा लेना है, ठीक है। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही शानदार नज़्म है और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और फ़नी भी। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है ना। एक बार फिर से बता दे रही हूँ, Mutashayer का मतलब क्या होता है, बनावटी शायर, यानी कि जो व्यक्ति शायर ना हो, असली शायर ना हो, बल्कि जो असली शायर हैं उनका लिखा हुआ शेर चुरा कर पढ़े, उस तरह के शख्स को कहा जाता है Mutashayer, यानी कि बनावटी शायर, नकली शायर, ठीक है। तो Mutashayer पर यह नज़्म लिखा गया है और Mutashayer ये जो नज़्म है ये क्या है, एक ज़रीफ़ाना नज़्म है। आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Mutashayer किस तरह का नज़्म है ऑप्शन में दिया रहेगा ज़रीफ़ाना नज़्म, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे धीरे से टिक करना है। देखिए ये नज़्म ऐसा लिखा गया है जैसे लग रहा हो कि Mutashayer जो है यानी कि बनावटी शायर, वो खुद अपनी असलियत बता रहा हो, अपना सच बोल रहा हो। ठीक है, ऐसा लग रहा है कि Mutashayer खुद अपने बारे में बता रहा है। तो देखिए मैं पढ़ रही हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, हर एक लाइन को पढ़कर मैं अर्थ बताऊँगी। देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि अगर शेर कहता नहीं मैं तो क्या है, मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है, इनायत है लोगों की जूद वो आता है, या उर्दू का सदका है फजल खुदा है, नहीं तेल गिरचा चिराग सुखन में, बुलावा है फिर भी हर एक अंजुमन में। यहाँ पर बोल रहा है Mutashayer, मतलब कि ये नज़्म ऐसा ही लिखा गया है जैसे कि Mutashayer खुद अपनी सच्चाई बता रहा हो। तो बोल रहा है Mutashayer यानी कि बनावटी शायर कि मैं शेर नहीं कहता हूँ तो क्या हो गया, मेरे नाम नामी का शोहरा बड़ा है, यानी कि चारों तरफ मेरा नाम है, भले ही मैं असली शायर नहीं हूँ, मैं शेर नहीं लिखता हूँ, मैं शेर नहीं कहता हूँ, लेकिन दूसरे जो असली शायर है उन्हीं का शेर लेकर मैं पढ़ता हूँ। सजी हुई महफिल में, जलसा जुलूस में मैं दूसरे असली शायर का शेर लेकर चुरा कर पढ़ता हूँ, लेकिन फिर भी चारों तरफ मेरी शोहरत है, मेरा नाम है, इनायत है लोगों की जूद आता है, यानी कि लोगों की मुझ पर इनायत है, ये उर्दू का सदका है, खुदा का फ़ज़ल है, उर्दू के नाम से मुझे ये सब कुछ मिल रहा है। नहीं है तेल गिरचे चिरागे सुखन में, यानी कि भले ही मैं असली शायर नहीं हूँ, असली शायर कहलाने के हकदार नहीं हूँ, लेकिन फिर भी बुलावा है हर एक अंजुमन में, लेकिन फिर भी मुझे हर एक सजी हुई महफिल में, हर जलसा जुलूस में बुलाया जाता है शेर पढ़ने के लिए, भले ही मैं असली शायर नहीं हूँ। ठीक है, सुनाने गज़ल शहर दर शहर जाऊँ, करूँ बन के बिल्ली म्याऊं म्याऊं, जहाँ जाऊँ लोगों को मक्खन लगाऊँ, किसी को खिलाऊँ किसी को पिलाऊँ, रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया, उसी बल पर जाता हूँ धनबाद और झरिया। ठीक है, कितना मस्त और ज़बरदस्त अंदाज में लिखे हैं ना zafar_kamali इस नज़्म को। आप लोग बस मज़ा लीजिए सुनकर, क्योंकि जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा इसी नज़्म से पूछा जाएगा। राइटर के बारे में तो कुछ पढ़ना ही नहीं है आप लोगों को, और इस नज़्म से कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैं आप लोगों को बताते चलूँगी, बस आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है। तो यहाँ पर बोल रहा है Mutashayer कि सुनाने गज़ल शहर में शहर दर शहर जाऊँ, यानी कि एक शहर से दूसरी शहर मैं गज़ल सुनाने के लिए जाता हूँ, और जहाँ भी जाता हूँ गज़ल सुनाने के लिए, शेर पढ़ने के लिए, वहाँ पर बिल्ली बनकर म्याऊं म्याऊं करता हूँ। यानी कि मुझे तो शेर कहना आता नहीं उतने अच्छे तरीके से, लेकिन फिर भी बिल्ली बन के म्याऊं म्याऊं करता हूँ। जहाँ जाऊँ लोगों को मक्खन लगाऊँ, यानी कि मैं जहाँ जाता हूँ लोगों को मक्खन लगाता हूँ, किसी को खिलाता हूँ, किसी को पिलाता हूँ, ताकि मैं इसी सफ़र में रहूँ, यानी कि मुझे जलसा जुलूस में बुलाया जाए, खिलाता पिलाता रहता हूँ। रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया, उसी बल पर जाता हूँ धनबाद और झरिया। यानी कि मेरे अंदर एक खूबी है, और वो कौन सी खूबी है, तो चापलूसी की, यानी कि लोगों को मैं मक्खन लगाता हूँ, चापलूसी करता हूँ, और इसी बल पर मैं धनबाद और और झरिया जाता रहता हूँ। यानी कि रवा चापलूसी का मुझसे है दरिया, इसी बल पर जाता हूँ धनबाद और झरिया। यानी कि मैं चापलूसी करता हूँ, लोगों को मक्खन लगाता हूँ, खिलाता हूँ, पिलाता हूँ, और इसी वजह से मैं धनबाद और झरिया तक चला जाता हूँ। मतलब एक शहर से दूसरे शहर में जाता रहता हूँ, हर एक सजी हुई महफिल में मुझको बुलाया जाता है। असर कुछ निराला है मेरे बटर में, यही मुझको रखता है शेरी सफ़र में। कभी इस नगर में कभी उस नगर में, कनाडा में पेरिस में दोहे कतर में, कभी जी हजूरी से थकता नहीं, गर्ज़ की डगर से बहकता नहीं। यहाँ पर बोल रहा है Mutashayer कि असर कुछ निराला है मेरे बटर में, यानी कि Mutashayer का कहना है, जो नकली शायर है वो कह रहा है कि मेरे बटर लगाने में, यानी कि जो मैं मक्खन लगाता हूँ ना, उसमें निराला असर है। यही मुझको रखता है शेरी सफ़र में, यही मुझे शेर व शायरी के सफ़र में रखता है। मैं लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से मक्खन लगाता हूँ, बटर लगाता हूँ, कभी इस नगर में तो कभी उस नगर में, कभी कनाडा में, कभी पेरिस में, कभी कतर में, और कभी जी हजूरी से मैं थकता नहीं, गर्द की डगर से मैं बहकता नहीं। मतलब मैं अपने काम में पीछे नहीं हटता हूँ, मैं हमेशा लोगों की जी हजूरी करता रहता हूँ, चापलूसी करता रहता हूँ और बटर लगाता यानी कि मक्खन लगाता ही रहता हूँ। मैं कभी भी जी हजूरी से थकता नहीं हूँ, ठीक है। किसी दर पे दिन रात धुनी रुमाई, किसी दर पे दी है शिकम की दुहाई, कहीं दुम हिलाई कहीं दुम दबाई, किया ज़बह गैरत को बनकर के साई, सुखनवर नहीं हूँ सुखनवर बना हूँ, जहान अदब का सिकंदर बना हूँ। यानी कि यहाँ पर बोल रहे हैं कि किसी दर पर दिन रात धुनी रुमाई, किसी दर पे दी शिकम की दुहाई, और कहीं दुम हिलाई कहीं दुम दबाई। यानी कि बोल रहे हैं कि मैं कहीं दूसरे जगह चला जाता हूँ, दूसरे शहर में, और वहाँ पर दिन रात धुनी रुमाई, और जहाँ भी जाता हूँ, जिस दर पर भी जाता हूँ, मैं अपनी शिकम की दुहाई देने लगता हूँ, यानी कि अपने बारे में रोना धोना करके जो है ना अपनी सारी मजबूरियाँ बताता हूँ, ठीक है, अपने बारे में बताता हूँ, ठीक है, शिकम की दुहाई देने लगता हूँ, कहीं दुम हिलाता हूँ और कहीं दुम दबा के भाग जाता हूँ। मैंने अपनी गैरत को कसाई बन के ज़बह कर दिया है, मेरे अंदर गैरत नाम की कोई चीज़ नहीं है। सुखनवर नहीं हूँ सुखनवर बना हूँ, जहान अदब का सिकंदर बना हूँ। यानी कि बोल रहा है यहाँ पर Mutashayer कि मैं सुखनवर नहीं हूँ, मैं शायर नहीं हूँ, शायर बना हूँ और जहान अदब का सिकंदर बना हूँ, यानी कि इस अदब के जहान का सिकंदर बना हूँ। जो तज़मीन लिख दे वह है यार मेरा, जो पैरोडिया दे वह गमख्वार मेरा, नवाजे जो नज़मों से मेमार मेरा, जो दीवान दे दे वह सरदार मेरा, चले बस तो वाही की पूंजी उड़ा लूँ, मैं दीवान अकबर पे कब्जा जमा लूँ। यहाँ पर तज़मीन, पैरोडिया और दीवान का मतलब समझिएगा कि शेर व शायरी का किताब, ठीक है। तो जो तज़मीन लिख दे वह है यार मेरा, यानी कि Mutashayer कह रहा है कि जो मुझको तज़मीन लिख कर दे दे वो मेरा यार है, और जो मुझको पैरोडिया दे वो मेरा गमख्वार है, और जो मुझे नज़मों से नवाजे, जो हमें नज़्म लिख कर दे दे वो मेमार है मेरा, जो दीवान दे दे वो मेरा सरदार है, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि Mutashayer का सरदार कौन है। ऑप्शन में दिया रहेगा दीवान देने वाला, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे टिक कर देना है। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि Mutashayer का गमख्वार कौन है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो गमख्वार कौन है, जो पैरोडिया दे दे, और Mutashayer का यार कौन है, तो जो तज़मीन लिख के दे दे, उसको क्या कहना है, Mutashayer का यार कहा गया है यहाँ पर, ठीक है। बोल रहा है यहाँ पर Mutashayer कि अगर मेरा बस चले तो वाही की पूंजी उड़ा लेना चाहता हूँ, मैं दीवान अकबर पे कब्ज़ा जमा लूँ, यानी कि अकबर का जो दीवान है उस पर कब्ज़ा जमा लूँ, जितनी भी शेर व शायरी की किताबें हैं उसको मैं उड़ा कर अपने साथ लेकर चला जाऊँ और उस पर कब्ज़ा जमा लेना चाहूँ, अगर मेरा बस चले तो, ठीक है। आगे देखिए, आगे लिखा गया है, न था शायरी का कभी मुझको यारा, जहालत ने लेकिन बहुत ज़ोर मारा, ज़माने ने देखा है यह भी नज़ारा, फ़िज़ाओं में उड़ता है पिचका गुब्बारा, मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी, फ़कीरी में भी करने लगा हूँ अमीरी। यानी कि यहाँ पर Mutashayer कह रहा है कि मुझको कभी शायरी का शौक़ नहीं था, लेकिन जहालत ने बहुत ज़ोर मारा। ज़माने ने ये भी नज़ारा देखा होगा कि फ़िज़ाओं में जब गुब्बारा उड़ता है ना, बहुत सारे गुब्बारे एक साथ उड़ते हैं आसमान में, तो अगर उसमें अचका पचका ढचका कोई गुब्बारा होगा तो वो भी उसमें उड़ जाता है, समझ में नहीं आता है, ठीक है। उसी तरीके से हमारे साथ भी है, मिली है मुझको दौलतें बेज़मीरी और फ़कीरी में भी करने लगा हूँ अमीरी। मुझे शायरी का कोई शौक़ नहीं था, लेकिन जहालत ने बहुत ज़ोर मारा और फ़कीरी में भी मैं करने लगा अमीरी, ठीक है। गली दर गली खाक यूँ फाँकता हूँ कि हर रोज़ 70 कुएँ झाँकता हूँ, मैं क्या हूँ अच्छी तरह आँकता हूँ, बड़ा तो नहीं हूँ मगर हाँकता हूँ, गलत फहमियों का अजब रंग घोला, मामूले ने बदला है शाही का चोला। यहाँ पर Mutashayer कह रहा है कि गली दर गली खाक यूँ फाँकता हूँ, यानी कि एक गली से दूसरे गली जाकर मैं खाक फाँकता रहता हूँ और हर रोज़ 70 कुएँ झाँकता हूँ, यानी कि हर रोज़ मैं 70 लोगों से मिलता हूँ, उनसे मुलाकात करता हूँ, मैं क्या हूँ अच्छी तरीके से आँकता हूँ, बड़ा तो नहीं हूँ मगर हाँकता हूँ। यहाँ पर Mutashayer कह रहा है कि मैं क्या हूँ, मैं अच्छी तरीके से आँकता हूँ, बड़ा तो नहीं हूँ लेकिन बहुत ही लंबी लंबी हाँकता हूँ। गलत फहमियों का मैंने अजब रंग घोला, जिस तरीके से ममूले ने बदला है शाही का चोला, यानी कि जिस तरीके से ममूला जो है अपने आप को शाही बतलाता है। देखिए शाही एक पक्षी है जो कि बहुत बुलंदी, बहुत ऊंचाई तक उड़ती है, और ममूला एक ऐसा कीड़ा है जो उतनी ऊंचाई तक नहीं उड़ पाता है। लेकिन गलतफहमियों का अजब रंग घोला गया कि ममूले ने जो है अपने आप को शाही बताने लगा, तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है। उसी तरीके से Mutashayer अपने आप को कह रहा है कि जिस तरीके से मामूले ने बदला है शाही का चोला, उसी तरीके से Mutashayer भी असली शायर का चोला बदल लिया है। यानी कि Mutashayer अपने आप को असली शायर बताता है, भले ही वो असली शायर है नहीं, नकली शायर है, लेकिन उसने असली शायर का चोला पहन लिया है, ठीक है, अपने आप को असली शायर बता रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए लिखा गया है, हो पटना के दिल्ली दक्कन हो के पूना, न जाऊं अगर मैं तो जलसा हो सूना, जो अफसर है उनसे कमाता हूं दूना, हमेशा लगाता हूं उर्दू को चूना, उसे पीसता हूं उसे कूटता हूं, लुटेरा हूं मैं उर्दू को लूटता हूं। यहाँ पर Mutashayer कह रहा है कि चाहे पटना हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे दक्कन हो, चाहे पूना हो, अगर मैं ना जाऊँ ना तो जलसा सूना सूना लगता है। जो अफसर है ना, अफसर मैं भी दुगना कमाता हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है ऑब्जेक्टिव में कि Mutashayer किससे दुगना कमाता है, तो अफसर लोगों से दुगना कमाता है Mutashayer. याद रखिएगा, ऑप्शन में दिया रहेगा अफसर लोगों से, ठीक है। हमेशा मैं उर्दू को चूना लगाता हूँ, उर्दू को मैं पीसता हूँ, उर्दू को कूटता हूँ, लुटेरा हूँ मैं, उर्दू को लूटता हूँ।
जो शायर हैं असली वह घिसते हैं चंदन, मुकद्दर में उनके शिकागो न लंदन, अगरचे है नकली मेरे फ़न का जोबन, उसी से हुआ गल्फ़ में नाम रोशन। खुशामद की मैं दाल था गल गया हूँ, कि सिक्का हूँ खोटा मगर चल गया हूँ। यहाँ पर Mutashayer कह रहा है कि जो असली शायर है ना वो चंदन घिसते हैं, मत्था पेची करके मेहनत और मुशक्क़त के साथ वो शेर लिखते हैं और इसी वजह से उनका समय जो है ना वो शेर लिखने में ही चला जाता है और उनके मुकद्दर में ना शिकागो ना लंदन कुछ नहीं मिल पाता, यानी कि वो ना शिकागो जा पाते हैं ना लंदन, यानी कि वो ना किसी मुल्क में जा पाते हैं ना किसी शहर में जा पाते हैं। लेकिन देखो मैं नकली ही शायर हूँ लेकिन हर जगह मेरा बुलावा है, मैं शहर दर शहर जाता हूँ, ठीक है, कभी इस शहर, कभी लंदन, कभी पेरिस, ठीक है, कभी शिकागो, कभी लंदन, ठीक है, हर जगह मैं जाता ही रहता हूँ। खुशामद की मैं दाल था गल गया हूँ, मैं सिक्का खोटा हूँ लेकिन चल गया हूँ। यहाँ पर क्या बोल रहा है Mutashayer कि सिक्का हूँ खोटा मगर चल गया हूँ, मैं खोटा सिक्का हूँ लेकिन फिर भी चल गया हूँ। जो गिरगिट का होता है वह रंग हूँ मैं, न हो लाज जिसमें वही अंग हूँ मैं, यह सच है कि हारी हुई जंग हूँ मैं, अदब के लिए बासे नंग हूँ मैं, लगा है ज़राफ़त का चेहरे पे गाज़ा, निकालूंगा उर्दू का मैं ही जनाजा। यहाँ पर बोल रहा है Mutashayer कि मुझे तो उर्दू आती नहीं है उतने अच्छे तरीके से, प्रोनाउंसिएशन या फिर जो भी हो, मुझे उर्दू में शेर व शायरी पढ़ने नहीं आती है और इसी वजह से मैं उर्दू को चूना लगाता रहता हूँ। जो गिरगिट का रंग होता है ना वही रंग हूँ मैं, ना हो लाज जिसमें वही अंग हूँ मैं, जिस अंग में कोई लाज ना हो वही अंग हूँ मैं। यह सच है कि हारी हुई जंग हूँ मैं, मैं जानता हूँ कि मैं एक हारी हुई जंग हूँ, अदब के लिए मैं एक बासे नंग हूँ। लगा है ज़राफ़त का चेहरे पे गाज़ा, यानी कि यहाँ पर बोल रहा है Mutashayer कि लगा है ज़राफ़त का चेहरे पे गाज़ा, निकालूंगा उर्दू का मैं ही जनाजा, यानी कि उर्दू का जनाजा मैं ही निकालूंगा। और क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि उर्दू का जनाजा कौन निकालेगा, तो ऑप्शन में दिया रहेगा Mutashayer, ठीक है। और फाइनली यहाँ पर ये जो नज़्म है ये कंप्लीट होता है। बताइए आप लोगों को ये नज़्म कैसा लगा? बहुत ही अच्छे तरीके से मीठा मीठा बेइज्जती किया गया है Mutashayer का, ठीक है। और मैं अब खुद से नहीं बता रही हूँ, जो नज़्म में लिखा गया है, जो बुक में लिखा गया है वही मैं आप लोगों को बता रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली ये नज़्म कंप्लीट होता है। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि आप लोगों को ये पूरा चैप्टर समझ में आया है कि नहीं और ये नज़्म कैसा लगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।